जिम्मेदारी, बेरोजगारी और मजबूरी, इंसान से वो हर काम कराती है जो काम इंसान करना नहीं चाहता है, जी हाँ, ऐसे ही एक मामला सामने आया है, एक ऐसी महिला जो अपने बीमार पती, दो बेटी और एक बेटे के पालन और पोसन के लिए, या महिला एक ऐसा निर्ना है, और महिला जब कि खुद गर्भावती होती है, महिला यह निर्नाय लेती है कि वह अपने वतन को छोड़ कर दूसरे देश में जाएंगी, और वहाँ पैसे कमाएंगी, और अपने बिमार पती, और अपने तीन बच्चों का देखवाल कर पाएंगी, लेकिन जी, जैसे ही वह विदेश जाती है, और वहाँ जाने के बाद उन्हें पता चलता है कि जिन्दिगी के तलास में हम मौत के कितने पास आ गए, जी हाँ, आईए आपको हम आगे सब खुलासा करते हैं, मेरा नाम गोल्डेन अनिकेत और आप देख रहे हैं, फाइनल पोश्ट, जी हाँ, मह मुई के सांसाद चिराग पश्वान जी हैं, जी हाँ, मैं इन दोनों का नाम इसलिए लिया हूँ, कि अगर बिहार में नितीश कुमार जी, रोजगार की अगर अच्छी बेवस्ता किये रहते, तो उस गरभावती महिला को विदेश नहीं जाना पड़ता, अपने वतन के मुख चैन को छोड़कर दूसरे देश में नहीं जाना पड़ता, मैं यही बात चिराग पश्वान जी से भी कहना चाहता हूँ, कि अगर वो भी अपने संसदिये छेत्र में अगर रोजगार की वेवस्ता किये रहते, तो उस गरभावती महिला को दूसरे देश में जाना न कि क्या बीटता होगा उस इंसान पे जिसके साथ जो महिला इतनी बड़ी समस्या से गुजर रही हो, महिला अपने रोजगार के तलास में इधर उधर भटक रही थी, इसी भटकने के अंतराल में उन्हें दिल्ली के पहार गंज में वसी मक्तर नाम के एक पुरिश और एक मह महिला सन्नो सयद से उनकी वीडियो कंफरेंसिंग के माध्यम से गरभावती महिला लक्षमी का इंटर्विव किया जाता है और उन्हें फिर दिल्ली बुला लिया जाता है, दिल्ली बुलाने के बाद उनसे कहा जाता है कि आपको ओमान जाना पड़ेगा मस्कट में और वहा करेंसे चली जाती है जाने के बाद वहाँ उनका महिला का मुबायल जब्द कर लिया जाता है, और हाला कि महिला का स्वास्त भी बिगड़ता है धीरे-धीरे क्योंकि महिला तीन महा की गरभावती रहती है इस अब होने के बाद जब महिला को लगा कि उनके साथ कुछ गलत हो रहा है तो महिला ने वाटसब के माध्यम से अपने परिजनों तक ये सुचना पहुंचाई कि हमारा हाल यहां ठीक ठाक नहीं लग रहा है और मेरा तवियत भी अच्छा नहीं है और मुझे यहां सही समय पर खाना पिना भी नहीं दिया जा रहा है इस सब बातों को जानकर महिला के परिजन काफी परसान और हैरान हुए इस मामलों को लेकर महिला के परिजनों ने जब छान बिन की और वहीं दिल्ली में पहार गज ठाने में एफायार दर्ज कराई मैं बिहार सरकार से ये कहना चाहता हूं या वहाँ के जमूई के सांसत चिराग पस्वान से ये कहना चाहता हूं कि वो लोग इस मामले में हस्त छेप करे और जल्द से जल्द गरभावती महिला को वापस बुलाने का कारे करे नमस्कार आप देखते रहिए फाइनल पोस्ट बहुत बहुत धन्यवाद